ओम नमो गंगाय विश्वरूपिण्यै नारायणाय नमो नमः। तेईस मई मंगलवार को गंगा दशहरा है, जो कि ज्येष्ठ मास का चौथा बड़ा मंगलवार भी है। इसके साथ ही शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है उस दिन। दशमी तिथि जो है उनतीस मई को ग्यारह बजकर उनचास मिनट से शुरू हो रही है सुबह में, और तीस मई को दोपहर एक बजकर सात मिनट तक इसका समापन काल रहेगा। और इसका ब्रह्म मुहूर्त से लेकर दोपहर एक बजे तक शुभ मुहूर्त जो रहेगा स्नान का, दान का, और बन रहे हैं इसके साथ ही तीन तीन शुभ योग, रवि योग, सिद्धि योग और धन योग। इन तीन योगों के कारण अब की बार जो तीस मई को गंगा दशहरा है वो विशेष बना जा रहा है, यानी कि बहुत खास है। आप इस दिन सबसे पहले तो माँ गंगा को नमस्कार करें और सुबह नहाएं तो थोड़ा सा चाहे गंगा जल डाल के नहाएं, और जो लोग गंगा नदी के पास रहते हैं उनको तो गंगा जी में स्नान करके ही आना चाहिए। इसके साथ ही आप इस दिन शुभ मुहूर्त में कोई भी एक चीज़ का दान करें और वो चीज़ जो भी दान करें वो दस की संख्या में हो। देखिए दस की संख्या में दान करना इस दिन बहुत ज़रूरी है, दशमी तिथि के दिन और गंगा दशहरा के दिन। कोई भी चीज़ आप दान करें, कुछ भी, जैसे अनाज के पैकेट करें, छाते करें, मटके करें, कुछ भी करें, दस की संख्या में दान करें। और दस की संख्या में दान किया हुआ आपका बहुत ही पुण्य फलदायी होता है और आपके सारे पापों से मुक्ति मिलती है। एक बात और कहूँगी, इस दिन अगर आप ज़रूर से ज़रूर भोलेनाथ को दस लोटा जल अर्पित करते हैं, दस लोटा जल अर्पित कर दीजिए, आप देखिए आपको सारे पापों से मुक्ति मिलती है। गंगा मैया वैसे भी मुक्त करती है। थोड़ा सा उस दस लोटे जल में गंगा जल मिला लें और भोलेनाथ को जलाभिषेक करें, आपके सारे पापों से मुक्ति मिलेगी, सारी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। ये तो था एक साधारण सी बात हम जो कर रहे थे। अब अपने मेन विषय पर आते हैं कि बच्चों के विवाह योग अगर नहीं बन पा रहे हैं, बच्चों के विवाह बार बार रिश्ता होकर टल रहा है या नहीं योग बन रहा है, ग्रह दोष बने हुए हैं या विवाह दोष बने हुए हैं, ऐसे में आप इस दिन क्या उपाय करें कि आपके बच्चों के तुरंत विवाह योग बन जाएं। विशेष तौर से मैं कहूँगी माँ इस दिन ज़रूर उपाय करे, क्योंकि गंगा मैया माँ का उस दिन बहुत प्रभाव रहेगा। माँ शब्द जहाँ आएगा वहाँ उस दिन बहुत ही चमत्कारी प्रभाव रहेगा। दशमी तिथि दस पापों को हरने वाली है, इसलिए इस दिन एक छोटा सा विशेष उपाय सरसों के दाने का ज़रूर करें। आपको बता रही हूँ कि सरसों के दाने का उपाय आप किस प्रकार से करें कि बच्चों के तुरंत विवाह योग बने और शीघ्र विवाह तय हो जाए उनका। उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। आपको बता रही हूं कि गंगा दशहरा के दिन 30 मई को आप छोटा सा क्या उपाय करें? वैसे इस उपाय को बच्चे भी कर सकते हैं। मैंने कहा है कि माँ करे। अगर माँ का स्वास्थ्य अलाउ ना करता हो, कोई कारण हो, माँ उपस्थित घर में नहीं हो, कहीं गई हो, तो आप बच्चे भी इस उपाय को कर सकते हैं। करना क्या होगा आपको? सुबह में आप स्नान ध्यान करके पूजा घर में अपने बैठिए। पूजा घर में बैठने के बाद आपको चाहिए एक कटोरी पीली सरसों। एक कटोरी बहुत बड़ी नहीं, सामान्य सी हो। पीली सरसों के दाने जो होते हैं वो पीली सरसों की चाहिए। वो आप चाहे पहले दिन ही व्यवस्था करके रख लें, खरीद कर ले आएँ। पीली सरसों चाहिएगी। पीली सरसों जो एक कटोरी हो उसको बच्चे हाथ लगा दें अगर माँ कर रही हो उपाय, और अगर बच्चे खुद कर रहे हो तो उनका हाथ लगेगा ही। अब इस कटोरी को ले जाकर अपने पूजा घर में भगवान के आगे रखें और विनती प्रार्थना करें भगवान से शीघ्र विवाह की। माता पिता हों तो बच्चों के लिए प्रार्थना करें, बच्चे हों तो खुद के लिए प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद अब इस बड़ी कटोरी के पास एक छोटी कटोरी रखें और छोटी कटोरी में दस चुटकी इसमें से सरसों निकाल लीजिए। बड़ी कटोरी से छोटी कटोरी में दस चुटकी सरसों के दाने निकाल लीजिए। पूरे गिन के निकालने हैं आपको दस चुटकी। अब इस दस चुटकी सरसों के दाने को, जो पीली सरसों है, इसको आप पूरे घर में, घर के कोने कोने में, हर कमरे में घुमा लें, बच्चे के विवाह की मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करते हुए। इससे क्या होगा, एक तो इससे आपके घर की नकारात्मकता दूर होगी। अगर किसी ने कुछ किया कराया होगा तो वो सारा उतर जाएगा। ऐसे में घर के जो वास्तु दोष कई बार होता है वो भी दूर हो जाता है। पूरे घर में घुमाने के बाद विनती प्रार्थना करते हुए घुमाएं इसको। जब पूरे घर में घूम रहे हों तो बच्चे के विवाह की कामना करें कि तुरंत विवाह योग बने। कोई भी कमी हो, दोष हो, विवाह दोष हो, ग्रह दोष हो, वो सारे दूर हो जाएं। ऐसा कहते हुए लेके आएँ अपने पूजा घर में। और पूजा घर में लाने के बाद आपके जो दीपक है उस दीपक में जो आप भगवान के आगे प्रज्वलित करें, उस दीपक में एक कपूर की टिकिया रखें और कपूर की टिकिया रखने के बाद ये दस जो चुटकी सरसों के दाने हैं इनको उसमें डाल दीजिए। ये जलना शुरू हो जाएंगे। जलना शुरू हो जाएंगे तो अब इसको अपनी प्लेट में रख के पूरे घर में घुमा दें एक बार। पूरे घर में इसको जलते हुए का धुआं प्रज्वलित करते हुए पूरे घर में घुमा दें ताकि बच्चे के विवाह दोष सारे दूर हो जाएं। जो भी कमी हो, विवाह दोष हो, किया कराया हो, वो सब दूर हो जाए। इसके साथ ही अगला जो उपाय है वो है कि इस बड़ी कटोरी में से आप थोड़ी सी सरसों लेकर पूरे घर में छिड़काव कर दें और पूरे घर में, घर के कोने कोने में छिड़काव करें। थोड़ी सी सरसों ले लें, एक एक दाना, एक एक दाना पूरे में बिखेरते हुए घर में छिड़काव कर दें। और इसके साथ ही थोड़ी सी पीली सरसों लेकर आप एक पीले कपड़े में बांध कर अपने घर के मेन गेट पर भी टांग सकते हैं। और अगर आप ये कहते हैं कि हर व्यक्ति हमको मेन गेट पर टांगने के लिए कहता है, इतनी कितनी चीज़ें टांगें, तो आप नहीं भी टांगना चाहें तो मत टांगिएगा। और इसके साथ ही जो पूरे घर में छिड़काव करने की है वो ज़रूर कर दें। अब ये जो बड़ी कटोरी है आपकी, आपके घर के ईशान कोण में, पूजा घर में ईशान कोण बनता हो तो ईशान कोण में इसको कटोरी को रख दीजिएगा, आपके बच्चे के हाथ लगी हुई। ईशान कोण में ये पूरी रात, पूरा दिन, आपका पूरा दिन यानी कि गंगा दशहरा के दिन और पूरी रात ये कटोरी ईशान कोण में पड़ी रहेगी बच्चे की विवाह की कामना को लेकर। अगला दिन जैसे ही हो, सुबह के दिन उठें, नहा धोकर इस कटोरी को उठा के दान करके आएँ। किसी को भी दान करें ये पीली सरसों, चाहे मंदिर में करके आएँ, चाहे किसी ज़रूरतमंद को देकर आएँ, इसको आपको दान करना है पीली सरसों को। इससे होगा क्या, बच्चों के विवाह दोष दूर होंगे, किया कराया दूर होगा, इसके साथ ही पितृ दोष दूर होंगे, वास्तु दोष दूर होंगे। इस एक कटोरी पीली सरसों से आपके बच्चों के विवाह की सारी अड़चने, रुकावटें, परेशानियां सब दूर हो जाएंगे एक बार में, एक साथ। एक बार सिर्फ इस उपाय को ज़रूर करें, आप देखेंगे कि अगले कुछ ही दिनों में आपको इसके रिजल्ट देखने को मिलेंगे। ये उपाय आपको गंगा दशहरा के दिन किया हुआ 48 घंटे के अंदर अंदर आपको रिजल्ट दिखाएगा कि तुरंत बच्चों के लिए रिश्ते आएंगे, अच्छे रिश्ते आएंगे, मन चाहे विवाह होंगे। ये उपाय करते ही आपको लगेगा कि हाँ, जहाँ हमारी बात चल रही है वहाँ पर तय हुई जा रही है। ज़रूर करें इसको गंगा दशहरा के दिन, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जय विष्णुदेव, जय गंगा मैया जरूर लिखें। आपकी तुरंत और तुरंत मनोकामना पूर्ण होगी। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।